हेलो एवरीवन वेलकम तो प्रैक्टिस मॉक्स सो गाई आई बीपेस प्यो प्रिलम्स रिजल्ट आज चुका है आप अपना रिजल्ट आई बीपेस की वेबसाइट पर जाकर चेक कर सकते हैं यहां पर अपने क्रिदेंशल वो करिए और आपका जो पासवर्ड है वो अगर आ आपका एक्जाम है और जो डेज हैं फिफ्टीन डेज आप मानकर चलो टोटली क्योंकि एटीन डेज हैं फिफ्टीन डेज टोटल लेकर चलो और इन्हें बहुत अच्छे से यूटलाइज करो कि और स्ट्रेटिजी जो होनी चाहिए अगर आपने जीए प्रिपेर कर लिया तो बहुतत अच्छी बात है अगर आप स्टार्टिंग से जीए पढ़कर आ रहे हों क्योंकि ये सब पता है की जीए का अगर हम बात करें जी एक वें के क्विस्टेंक्शन्स की तो लास्त के 3 금ंद्स आपको टारगेट करने अगर आप स्टार्टिंग से पढ़ रहे हुँ वो 5th November को है तो आपको क्या करना है October, September and August ये 3 months बैठ के रटो अब ऐसा नहीं है कि सारा ही time आप यहीं पर divide करके अपना पूरा जो time है वो division अच्छा होना चाहिए कि दिन का 10 घंडा तो पढ़ो 9-10 hours अभी आपको पढ़ना है because mains prelims सिफ qualifying होता है और mains की जो marks है वो score होते हैं वो interview प्लस mains की marks अपके final merit list के लिए बहुत important है और interview पे आप तभी जाओगे जब आप at least अगर मैं बार लो mains की cutoff का तो 7200 ये least हम बात कर रहे हैं अगर 71 हम last year की mains की cutoff target कर रहे हैं उससे पहले आपकी 80 थी तो जो range है वो यही है 7200 का range है अब इतने marks अगर आपको target करने तो आप कोई भी subject नहीं skip कर सकते हो तो इसके लिए important है कि आप daily 9-10 hours devote करो अभी अब यह जो 15-18 days है ऐसे divide करो की 2 hours तो आपका GA होना ही चाहिए अगर आप daily नहीं पढ़ रहे हो तो PDFs लो बहुत सारी PDFs available है market में प्लस अगर आपको हमारा आप उन्हें पढ़ो daily 2-2 hours लो और उन्हें पढ़ो और revision बहुत important वहां पे जो मेरा इतने सालों का means देने का experience वो यह है कि वहां पे जाकर यह लगता यह भी पढ़ा था यह भी पढ़ाता तो बैकर है जितना पढ़ रहे हो बहुत अच्छे से पढ़ रहे हो उससे चाहे कि in-depth में question पूछें वो आपको आना चाहिए second thing अब यह वो टाइम नहीं है कि आप daily mocks तो नहीं आप आज मौक दे रहे हो तो कल पूरा दिन बैठके उसे analyze करो कि आपको कौन सा question पहले करना चाहिए था अभी at least आपको choice आपको पता होनी चाहिए कि कौन सा question opt करना था वहां प पहले से अगर आप नहीं मौक दे रहे हो तो यह 15 days में आपको daily नहीं भी तो alternate days पे आपको एक मौक देना है और उसे analyze करना है अब अभी तक आपको यह तो पता यह figure out अपने कर लिया होगा कि कौन सा subject आपका strong है और कौन सा नहीं है तो इन चारो subject कि अगर हम बात करें तो English को हम सबसे पहले target करते हैं अगर English आपका नहीं इतना अच्छा है तो अभी आप ऐसा नहीं कर सकता कि 15 days में सब कुछ चेंज कर दो और overnight ऐसे 15 days में आप वो लेकर आजाओ level कि आपके आप यहां पे 30 ब्लस या 25 प्लस मार्क्स आजए नहीं अभी यह नहीं पॉसिबल है तो decent marks को target करो आप sectionals दो मेंस लेवल के questions करो आर्सी इस पर ने आर्सी सॉल करो कि हां at least जो आप सॉल करें उसमें क्यूरेसी है क्वांट की अगर हम बात करें तो डियाई डेली दो या तीन डियाई के सेट सॉल करो क्योंकि डियाई बहुत important है अब यह होता है वहाँ पे student word problems को target करते है प्रिलेम्स बहुत easy होता है कि प्रिलेम्स अब में बहुत simple सा डियाई आता है या तो आपका बार सेट आजाता है लाइन ग्राफ आजाता है या पाई चाट आजाता है तो आप उससे solve कर ले तो easily या फिर नंबर सीरीज होते हैं क्वाड़िक एक्वेशन होते हैं तो यह सब करके आप marks ले आतो लेकिन हम बात कर रहे है मेंस की तो यहां पर आपके concept clear होने चाहिए और आजकल क्या होता है म में conceptual DIs जादा पूछे जाते हैं तो आपको basic percentage पे ही नहीं दिखेंगे आपको profit and loss, time and work, ins, TSD, इन सब भी DIs देखने को मिलते हैं तो वहां पर question selection बहुत अच्छा होना चाहिए कि वो जितना time आपको provide किया गया है वो आप बहुत अच्छे से utilize कर रहे हो अब हम बात करते हैं कि अब रीजनिंग में जो सबसे बड़ा major fear है वो यह स्टुडेंट्स को कि puzzles or setting arrangement को नहीं करना इन्हें नहीं करोगे तो फिर किसे करोगे आप मिसलेनियस के भरोसे जातो या फिर critical reasoning के उस पे जातो कि हाँ critical CR कर लेंगे but CR में काफी डाइसी रहता है कि आपको यह भी सही है नहीं है एक तो आप इतना एक्जाम में इतने pressure में होते हो कि हां आपको लगता है तीन बार एक ही CR आप रीट करते हो इट है कि अगर आप CR कर रहे हो नॉमली अगर आपको CR पढ़ो तो आपको पता रहता है हां यह answer है but मेंस के टाइम पर क्या होता है आपको पजल नहीं आ पर क्या होता है आप पैसेज देखकर डर जाते हो पजल का कि हाँ यह नहीं होगा दूएबल वहां पर नंबर्स देखो वहां पर फेक्ट्स देखो कि उसने जो information दी है attributes कितने है यह numbers दी है डिरेक्ट एस प्रोवाइड करे हैं यह जो ख्लूज है वो यह हैं फाइफ यह का पूरा मेंस का पेपर चार-पांच मेंस देकर ही जाओ क्योंकि 15 डेज में 6-7 मेंस आप इसली दे सकते हो अभी भी तो रेजिनिंग में आपको स्केप नहीं करना है इंपुट आउटपुट करो ब्लड रिलेशन करो रैंकिंग करो और जो यह लोग यह बोलते हैं कि पेपर मतलब बहुत ही सर्प्राइजिस हैं इस बार पेपर में आ सकते हैं में में बहुत सारे सब्सक्राइज देखने को मिलें तो अभी तक कर हम देखे हर सल किसी भी एर का अनलेसिस उठा कर देख लो 60% से ज्यादा 60% मैंक्स है कि इस से ज्यादा तो नहीं नहीं कुछ आया होग तो उसे देखकर ऐसा लगा था कि हाँ यह नहीं सॉल हो सकता डिरेक्शन सेंस के जो क्वेशन से मुव्मेंट के साथ जो क्वेशन से कोड़ डिरेक्शन जब इंट्रोड्यूस हुआ था बट यु वर अबल तो सॉल्ट आट कुषिंट राइट अप घर आए उसके बाद आप कोई स्ट्रेटिजी नहीं है नहीं पड़ा तो रटो बैट के अगर आपने स्टार्टिंग से पड़ा है तो दाट इस फाइन कि हाँ आपको बस रिविजन करना है अगर कुछ नहीं पड़ा है तो थ्री मन्स की पीडियाफ्स लो और उन्हें पड़ो यह टू मन्स की लास् अब हम बात करते हैं उन स्टूडेंट्स की जिनका आज नहीं क्वालिफाय हुआ है तो यह टाइम बिलकुल भी वह नहीं है कि आप आज बैटके दुख्यों की हाँ नहीं हुआ होता है कि बहुत बार आप बहुत सारी प्रपेशन के साथ जाते हो किसी भी वज़े से अगर आपका प्रिलिम्स नहीं क्लियर हुआ है इस बीए का आपका एक्जाम है नवेंबर फर्स वीक में आपका एक्जाम है तो अभी हमने लाइफ टेस्ट दे रखा है हमारी वेबसेट पे फ्री है यह लाइफ टेस्कल तक है अगर नहीं हुआ है तो आज दुखी होने की पर्टिकुलर टॉपिक्स में या फिर रीजिंग में आपको कुछ प्रॉब्लम हो रही है तो हमारे सब्जेक्वाइज वीडियो गोस्टिस हैं यहां पर आप यह चेक आउट कर सकते हो और यह पर्चेस कर सकते हो अभी के लिए सिफ एक सब्जेक्ट में अगर आपको प्र आप यहां पर जीरो मांक्स का अगा नहीं सबको बता है इंपोर्टेंट टॉपिक्स किया है तो ट्राय करो किस एक्सेंट तक आप प्रैक्टिस कर सकते हो और वह वाले टॉपिक्स में अभी भी कमांड लिकर आ सकते हो अगर आपने हमारा पीडियो पर्चेस कर रहा है तो बहुत अच्छी बात है उसम्में आप मेंस लेवल के लिदी इस सॉल करो पजल सॉल करो सेटिंग अरेंजमेंट सॉल करो तो फिफ्टीन डेस बहुत होते हैं क्योंकि यह डिसाइडिंग डेस हैं कि आप इस साल इवी पिश पर बन सकते हैं या नहीं बन सकते हैं स्व